आल्राइट गाइज यार वेलकम बैकी न्यू गेम प्ले वीडियो क्या आप लोगों के वट्स अप अभी गाइज यार ये शिंचन और चोप पता नहीं कहां पे चले गए हैं और गाइज यार लास्ट वाली वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि जो भी माने मॉंस्ट और ये टाटाप पंच कहां पे हैं तो गाइज यार वह सारी के सारी हमने पहले ही खरीद ली ती और वह बस अभी गेराज पर वापिस आई हैं बाकी गाइज यार अमारी जो बाकी कार्श थी जो अमने महीं ज़िकेशन कर आए थी जो थी लेंबोग नी मोडिफिकेशन कर तो फटाफट एक प्यारा सा कमेंट करके वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब करके पैनल नोटिफिकेशन दबातो और गाइज अभी जली से शिंचन और चोप के पास चलते क्योंकि गाइज आज हम बापिस से इंडियन कार्स की डिलिवरी लेने जाने वाले हैं बाज हुआ बदानी है शिंचन और चोप स्ववह से क्या कर रहे हैं। क्योंकि आज मैंने आप लोग अपने शोरूम भी दिखाना हैं जो मैं ने फिरने अस र्रूम से सबसे सुदर कों हो भी इससे कहते हैं सुन्दर देख रहो मेरी सुन्दर मैं सुन्दर हूँ और यार यह कह रहा है कि मैं ख़ड़ा रहा हो तो शीषा टूट जाएगा अभी आप लोग एक पर कमेंट करके बताओं कि हम तीनों से सब से सुन्दर को मैं हूँ चौप जली से चौप कमेंड करो अभे हाँ कर तो चलो पिंकी चौप करना चौप नहीं इसका नाम पिंकी चौप है अभे चलो चल पिंकी चौप नहीं है अभे चलो चल तू पिंकी चौप अभे यार यह लोग लड़ाई कर रहे हैं वह कह रहा है कि इसका नाम पिं ऐंख आपर सब चाहां। नहां पिक्य और डिनाम है। यार यार अभी चलते हैं कलवे चलना यार अब आजो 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 अभी इंडियन कार्स के डिलिवरी भी लेके आनी है बाकी आप लोगों को अपना शोरूम भी दिखाना है अभी पहले न मैं देख के आता हूं कि हमारे यह वाले जो गेराज है इसका कितना काम नुपता है और गाइस अभी यहां से ना कुछ कारे में रुक अपने शोरूम पे लेके चानी है और शोरूम के बहुत सारी एंप्लोईस को हायर करना है तो बहुत ज़्यादा काम है वाई क्योंकि गाइस अब हम शोरूम के डिलिंग भी करेंगे यह वाली जो लेंबोगनी से आने इसको भी अंदर लग आके दिखाऊंगा अब भाई बोडिगार्ड मेरे को यह बता यहां पर और सिक्यूरिटी गार्ड कावाएंगे अरे सर आज आएंगे सर आप जल्दी बाजी मत करो सर वह आ रहे हैं खाना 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 रहे हैं कभी उनका पेट दर्द हो जाता है कभी वह खाना खाने चले जाते हैं पता निकाइस को आएंगे और आज नहीं आए ना तो इसको पक्काई में काम पर से निगाल दूँगा बाकि हमारी कुछ कार्ज यह खड़ी है जिनके उपन मैंने कवर चड़वा दिये था क्योंकि अब हमारे शोरूम के अंदर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है गयराज के अंदर और अगर इन गाड़ी को पर धूल बूल चलिका या फिर कोई गल्टी से डेंट आगया ना तो बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा क्यों बाकि यह खड़ी हमारी बैग है नार और यह वाले शीशा भी थोड़़ा रह गया था तो इसको भी दुबार रैडवाली कवर के अंदर अभी कारस में एक अपनी बुकार्ट अब्योकराइब के और सारे कारस को भी थोड़ो थोड़ो और बडिकेशन कराने हैं लोवली धार अपनी आपको जलिसे बताने हैं यह फीर आपका रूल स्ट्रोई को उपर आपन प्र लिख यह यह नहीं आ तो कुछ जादे ही तकड़ी लगेगी अभी चलो फटाइफर चलते हैं बाकि अपनी थार तो है और गाइज दर बंदे बहुत सारे बोल रहेते हैं कि मैं थार कुछ नहीं खरीड़ता है लेकिन यह दूसरे वाले गेराज पर खड़ी थी आज मैं इस वाले गेराज पर लगा और गाइज यह खड़ी यमारी टाटा पंच और यहां पे कुछ वरकर अभी काम करी रहे हैं एक बंदा सफाइ कर रहा हैं और यहां पे बाई दो तिन बंदे ड्रिल मार रहे हैं क्योंकि अभी इधर भी शीषे इंस्टोल होएंगे बहुत सारे और गाइज अभी यह वाला टेरी बैंस की ओलोग गाइज आपकला पूर सेंगार दिलिवरीं पेलूर। चलो जलती सब्सेंगे ने चलते हैं और यह चलो चलो अभी घृत हैं थार में चलते हैं पहले इनको स्डूरूम दिखाते हैं उसके बाद कारे लेने चलती हैं अभी गाईज आर पहले आप को मैं शोरूम मी दिखाता हूं सभी क्या रहा है यह पिंकी चौप नहीं चौप हो खाली अब चले चल तू पागल है क्या अब यह लोग तो लड़ते ही रहते हैं बाकि आप लोग एक बार कमेंट करके बताना कि इसका नाम पिंकी चौप रखें या फिर ठीक है और एक हम अपनी अपनी गाडियों पर लगवाएंगे और हमें इंस्ट्राग्राम पर फोलो कर लो सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखें हैं अभी काइस में फटा-फट अपनी लेंबोग निसियान अंदर लगाता हूं और उसके बाद लेके आते हैं भाई अपनी दिन से नहीं चलाई है अभी चल शबाई यह वाली लेंबोग निसियान को फटा-फट उपन लेखके आते हैं और चलो चल रहे हैं चल रहे हैं चल रहे हैं एक सेकंड रुको अभी गाईस है यहां से मुड़ गई अब जो इस गाड़ी की साउंड है और जो पावर है वो ज सबसे ज्यादा हो पी लगती है महिंद्रा की थार और बाकी गाईस आप यह वाली कार्वर को सबसे ज्यादा हो पी लगती है महिंद्रा की थार और बाकी गाईस आज मेरे को भी ने पता कि गंजा कौन-कौन सी कार है मंगाने वाला है इंडिया से बाकी आप लोग भी कारों के नाम कमेंट कर दो जोन-जोन सी कार हमें अभी इंडिया से मंगानी है या फिर बाइक से मंगानी है फटा-फट जोन सी भी गेराज भी है और भाई अब माला रिपेरिंग सेंटर भी है पेंट करने की जगाए और बहुती ज़्यादा बड़े वाला शोरूम है वो अभी चलोगा आर फट अफट से इस गारी को बार निकालते हैं अबे पिंकी चॉप जल्दी आबे अबे आरों पे रूख जा बे अब चलो गाइस फटा फट से चलते हैं अब आर यार यह पिंकी चॉप सही कह रहा है यह कुछ जादा ही लंबा रस्ता पड़ता पड़ता है अब हाई चल रहे चल रहे हैं एक सेकिंड और गाइस दिलो बातों बातों में गंदा सा एकसिलेंट होते होते बच गया वरना गाईस चल चल चुप होजा अभी चलो गाइस फटा फट से चलते हैं अपने गेराज पर और कैसा है वह अब है यार गाइस शोरूम और काईसर आप लोग एक बार कमेंट करके बताओ कि हमने शोरूम का बिजनस सही किया है यह पर नहीं क्योंकि हम पूरे लो सेंटों में इंडियन कई भी घुषा देते हैं अभी चलो चलते हैं अभग है अभी कारी का इंटीर कितना जादा ओपी लग रहा है मतलब guyzer normal है अभी इसके अंदर भी बहुत ज्यादा modification करा देंगे ना तो ये भी O.P. हो जाएगी अभी चल लो guys फटाफट चलते हैं अब यहाँ चल रहाँ चल रहाँ चल रुगजा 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 अभी चल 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 रहाँ चल रुगजा रुगजा लग रहा है और यार फ्रैंक इब गहराई निये शोरूम है और हाँ और फटा-फट बताना कमेंट में क्या लग आप लोगों अच्छा लगेगा तो इमें इसको बाइ करूंगो और गाइस यह वह वाला का पूरा का पूरा शोरूम जो हमने बाइक करेंगे और जो भी भार की कार जाया करेंगी वह भी रिपेर कर दिया करेंगे क्यूबाइश इंचान वह प्रैकिपे सही कह रहे हो और यह पूरा का पूरा एरिया हमारा बोई वाला है जहां पे सारी की सारी कार्स रिपेर होएंगे और गाइस यह वाला एरिया न यहां पे हम कुछ कार्स को मतलब जो बहुती ज़्यादा एक्सपेंसिव कार होगी और जो भाई जो मिलियनर या फिर भाई बहुती ज़्यादा करोड़ बतिया आदमी आएगा उसको यहीं से कार यहां पे जो डिस्पले होईगी वोई कार्स दिखाएंगे और गाइस यह वाला रू और यह वाला रूम है एक बार देख सकते हों कितना ज्यादा रहा है और यह वाला जो रूम है ना हमारे को बहुत ही ज्यादा सब्सक्राइब लिखोगे बोई कार्स में मंगा लिया करूंगा अब फटाफट जैना आपको में एंट्रस दिखाते हैं इस वाले गेराज की आ अब यहां दिखाता हूं दिखाता हूं रुकों गाईजार यह वाला ओफिस है जहां पे बाई शिंचैन और चोप मिलके बाई अपनी पूरी की पूरी कार्स की डील करा करेंगे यह वाला ओफिस शिंचैन को देदूगा और वो साइड वाला ओफिस बाई चोप को देदू लोई उनके लिए पानी की मशीन और कोफी की मशीन में लगा दिया मतलब कोई यहां पर कस्चमर आएगा तो उसके लिए भी बन जाएगी अभी काइस फटाफट नीचे चलते हैं और यहां टकला कहां पर हो रहा है और यहां पर कारम डिस्प्ले करेंगे बहुत ही ज़्याद यहां पर लगाएंगे और यह मोटा साथ में दिख रहा है यह हमारे पूरे के पूरे शौरूण का मैनीजर है और बाई मोटे यह क्या कर रहे है तो इन्दिक साहीं मारे इसको अरे कल्वे आगे तुचलना यार इंडियन कार्ट पी आ यहां आप यह बता नहीं कपड़े क् सब्सक्राइब करें तकला तो स्मार्ट बन गया तकला तो नहीं कपड़ें के गुम रहा है अब यार वह इंडियन कार्ट पर आएंगे ना जली चले एरपोर्ट पर आने वाली अब चलते हैं चलते हैं एक मिनट रुको बागी लेश्टर का पर पता हैं अरे यार अंदर गया ता पता नहीं का पी आ है और गाईज़ार यह वाला रूम कौन सा है एक मिनट रूको रूम है मतलब जो भी इस पेर पार्ट रा करेंगे गारियों के वह इसी वाले रूम में र यह बहात darf में रहा हैं अर्टा यह में लुकू लख कितना ऑपी है अभी जंतलब में लेश्टेंस और इस आई वाला रूम है और यहां पर सारे के सारे paint के डब्बे रहा करेंगे जो भी paint में हम करवाएंगे अभी चलो गाइस फटाफट बार चलते हैं एक मिट रुको और guys अभी यार भाई ये लेस्टर नहीं मिल रहा कहाँ पे लेस्टर क्योंकि guys ये पूरे के पूरे शोरूम की deal बाईस दूसर फहार को अपर चलो होने दो ऊने दोड़ चलते हैं ओब तुम भारी लारो से झालता हूँ आट है कि से बोलो गाइस दार मैने ठोग दिभाई गलती से और अभी अभी देखने हैं बहुत सारे मतलब वह काम तो वह बैनिक करवाई देगा नारा क्योंकि उसकी नजर में बहुत सारे बड़े बड़ी हैं और वह खुद भी बड़ी है जल्दी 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 अब यह प्र जल्दी तकले पागले क्या अब चल टीका बैटता हूं अब बैट जा बैट चल चल अब हाँ चल रहा हूं अब आपने एरपोर्ट पे चलते हैं और देखते हैं कौन कौन सी कार्ज आई है और काई सारी कि सारी अभी हमार को अपने गेरास्त शोरूं अब हाँ काई सारी की सारी कारे इंडिया से मंगा देगा अब आपने चल रहा हूं चल रूग चल रूगचा अभी सार फट अफट आफट एरपोर्ट पे चलते हैं इसको पीच्छे वाले गेट से लाना है तो काई अभी चली से अंदर चलती हैं और तेख दें काईस कौन कौन सी इंडियन कार्ज आई बाकी गाइस दुम है लोगों का नाम में लिखो तो प्यार अपने प्यारी है कर गेट क्यों नाम लिखो अब आपको तो खुला अभी चलो गाइज फटा फटे अंदर चलते हैं और देखते हैं यहां के सिक्रिटी गार देखने से पहले गेट को देते हैं यार बता हो यह जी कहहरे िंसे डरते हैं और चलो चलते ऑपने इंड्यां कार को आपने घार सार कना महें करके लगाता हूं और पाइलेट साब क्या है और सब आप ही हो ग्याँ अरे-अरे-अरे यूँ-एक मिनित रूखो अभी फटा-फट इसको ये खोल तेखने हमारी कौन-कौन इंडियन कारता ही है अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे यह क्या हो रहा है उब बैंस की टांग अपे ते सब्सक्राइब करते हैं एक मिनिट रखो अभी कार को फट जाता माला इंडिया से जुआ है और यह तो फस चुका है अभी मेरे को थार से धक्का देना पड़ेगा पडाइब कि हैकरन यह पता ने क्या कर दिया अभी मिनिट रखो अभी यह यहां जाल दागा उस औces हस नहीं ने अब लुकर के अब जल्दी बांद यार अभी आपटा नियुन क्या होगा एक मिनेट रुको और यह आपके बैदी रहे अभे गाइस अभी रुको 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 भाई रुस्षी बांदी है और गाईस यार फाइनली भाई यह वाला कार को मतलब यह हट गया यह ट्रेलर और गाईस यार यह बाई एरपोर्ट वाले बंदे बिल्कुली पागल है और गाईस हमारी थार बारी बारी टन्स के वो आते हैं बाई बोट्स कोरियर वगेरा और वो उसके बाद यह कार को में चड़ते हैं एक मिनट रुको अब इसको डिय अटाइस करते हैं और गाईस यार फाइनली भाई हमारी थार में पावर तो है बाई मतलब इंडियन और उसके बाद शिफ्ट डिजायर वाला मोडल है कि एक सेकंड एक सेकंड और इस कार और बढ़िया लगते न शिफ्ट डिजायर और यार प्रैंकि भी लगती है अब कल वे शिफ्ट मेरे को दे दे मैं स्वीट को लेकर जाँगा गुमा ने अब इक सेकंड गाया यह लैंड प्रूसर है क्या और यह कितनी जौदा तगली लग रही है एक सेकंड रुको और यही बाई टाटा की श्ट्रॉम अब इस बार तो भाई हमारी इंडियन की स्वी अब कर दो निकालते हैं एक मिनीट रुको चली जली बाहर निकालते हैं ऑपे बलीनों तो बहुत ज्यादा टाइम से थी बाकिए इस गाड़ी के ओपर अभी कोई भी नंबर प्लेट नहीं है अगर आप बोलोगे तो आपका नाम भी इस वाली गाड़ी के ओपर मैं कॉलते हैं अब भी और यहाником भी बाली अवर हूप निकालते हैं अब सारी काड़ी बाहर निकालते हैं अब यहां कर रहा हूं कर रहा हूं अभी काईस पटाफर से सारी कारे बाहर निकालता हूं और यार इस गाड़ी की भाई आप लुक देख सकते हूं कितनी जादा हो समय अभी इसको फटाफट आगे लेकी चलते हैं मैं भी चलूंगा और चलो चल तू मत बैटा वी और कितनी जादा हो पिका रहा है अभी क्या तेरे ऊपर चलगी क्या अभी सोरी काईस आप लोग एक बार कमेंट करके बताना कि आप लोगों को यह वाली टाटा लेंड क्रूजर कैसी लग रही है मतलब गाईस यह बिल्कुल और वगारा रिंज रोवर की तरह ही है और काईसा मेरको तो उनसे जादा पावर लग रही है मतलब गाईस का सस्पेंशन देख तो क्या पर चल रही है और यह देखो कितनी जादा बढ़ी है और इसकी हाइट पूरा चौप नीचे से निकल गया अभी चौप तेर से भी बल अब यह जादा पर लृण प्रवी चौप चौप रही है और यह तीन ओब तुके है और यह गाडी बैट चुके है और यह गारी के पूरे कारकों को चौप नीचे आ गया अभी जाओंगा दूए से अभी गाड़ी के नीचे आ गया था और काइस अब कर दो करके जो बताथा ना कि आप लोगों को यह वाली लेंड क्रूजर कैसे लग रही है मेरको तो एक नुम्बर की लग रही है और जो इसके अंदर पावर है ना वो कुछ जादे next level है मतलब भाई मैंने फोर्चुनर भी चलाई थी उसके अंदर भी इतनी जादा तकड़ी पावर नी थी और उसका suspension भी इसने जादा तकड़ा नी था अभी चलो guys उसको यहाँ लगाते हैं बाकी guys यार अभी न मेरे को यह सारी की सारी लिखवा देंगे तो चलो guys इस वाली वीडियो में इतना है और guys अगर आपको इस वाली वीडियो का next part चीहें तो फटा फट कमेंड में जाके next part लिख दो मैं इस वाली वीडियो का next part चल दी लिया हूँगा तो मिलते हैं एकली वीडियो में goodbye, bye bye